प्रण्स टेक्नोलोजी का इस्तमाल आज के समय में हम सभी लोग कर रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे टेक्नोलोजी है जो हम अपनी डेली लाइब में इस्तमाल करते हैं लेकिन हम उनकी टेक्नोलोजी का नाम सिर्फ हम उनकी इंगलिस नामों से जानते हैं इनका हिंदी में actual मतलब क्या होता है हम लोगों में से किसी को भी नहीं पता है जैसे कि माल लीजिए mobile phone तो mobile phone को हिंदी में क्या कहते है ये हम लोगों में से बहुत कम लोग को पता है computer हो गया laptop हो गया इने हिंदी में क्या कहते है किसी को भी नहीं पता होगा तो आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही technology words के बारे में बताने वाले हैं और साथी साथ उनका हिंदी में मतलब भी बताने वाले हैं तो जिनके बारे में आप सायद ही जानते होंगे और जानकर आप लोग हैरान रह जाएंगे और हसेंगे कि इनका ऐसा भी कोई नाम होता है तो अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को आपको लाश्ट तक देखना होगा तो सबसे पहला वर्ड्स है चैट तो फ्रेंस चैट को हिंदी में क्या कहते हैं यह आप लोगों में से बहुत कम लोग को पता होगा तो आपको बता दे कि चैट को हिंदी में बकवास या बातचीत कहते हैं तो आज के टाइम में आप लोग हमेशा वार्ड्स हैट करते हैं या फेस्बुक चैट करते हैं तो इसका हिंदी में actual मतलब होता है बकवास या बातचित करना फिर next technology words है computer तो friends computer का जो हिंदी मतलब होता है ये होता है संगड़क तो computer को हिंदी में संगड़क बोलते हैं तो आप लोग ये भी दिमाग में याद रखिएगा फिर next technology words है soft bear soft bear को हिंदी में क्रमा नुदेश कहते हैं तो आप लोगों में से सहथ बहुत कम लोग इसका हिंदी मतलब जानते होंगे तो friends फिर आए next technology words जानते हैं तो friends इसके बिना आप लोगों का कभी भी काम नहीं चलता होगा तो friends आज के time में इसका जो है सबसे जादा यूज होता है तो आप लोग guess कीजिए ये क्या है तो friends ये जो है इंटनेट तो इंटनेट का जो है आज के time में हम लोग daily यूज करते हैं लेकिन इंटनेट का actual हिंदी मतलब क्या होता है ये हम लोगों में से बहुत कम लोग को पता होगा सबसे इंटनेट का जो हिंदी मतलब होता है ये होता है भूजाल तो friends इंटनेट को हिंदी में भूजाल कहते है तो friends अगर आप लोग कभी भी mobile साब पे जाईएगा तो उससे बोलिएगा भाई मेरा भूजाल रिचार्ज कर दो तो साइद वो आपको एक जापड भी लगाएगा कि भाई ये भूजाल क्या है तो इंटनेट का जो actual मतलब होता है ये होता है भूजाल और friends हम आपको बताते कि हमने अपने इसी चैनल पर calendar से relative जितने भी question आपके exam में आते हैं इन सब type के question को जो है हमने इस वीडियो में कबर किया तो आप लोग अभी तक अगर इस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को जाकर देख लिजेगा और इस वीडियो को लिंक जो है description और i button में मिल जाएगा तो फिर next words है technology तो technology को हिंदी में क्या कहते हैं तो technology का हिंदी में actual मतलब होता है प्रदोयोग की तो technology को हिंदी में कहते हैं प्रदोयोग की तो I hope यह भी आपको अच्छे से clear हो गया होगा फिर next technology वर्ट्स है laptop तो फ्रेंस लेपटाप का जो है आज की टाइम में हम लोग बहुत ज्यादा इस्तिमाल करते हैं तो laptop को जो है हिंदी में छोटा गणक कहते हैं तो फ्रेंस देखिए यह सब वर्ट्स जो है हमारे daily life में यूज होते हैं बट उन्का हिंदी में actual मतलब नहीं जानते हैं तो आप लोग जो हैा टेली बी ज अकसर देखते होंगे तो टेली बीजनी जो ह है हिंदी में क्या कहते हैं तो तेली वीजेयर कहmmm है ह爆 han चित्र पटल यहिए दूर दर्शन तो उंब यह भी आपको अच्छे से किलियर हो गया होगा फिर नेक्स्ट वर्ड्स r तो प्रिंटर कोंक जो है रिंदी में क्या कहते हैं तो प्रिंटर का हिंदी वर्ट से है mobile phone जिसके बीना आप लोग एक मिनट भी नहीं रह सकते हैं तो mobile phone का actual में हिंदी मतलब होता है चल दूर भास तो आप लोग जो है इसका real अर्थ मत निकालने लगिएगा कि चल से चल और दूर से दूर और भास से भाग जा तो इसका ऐसा कोई मतलब नहीं है तो mobile phone का actual हिंदी मतलब होता है चल दूर भास फिर नेक्स्ट है social media तो देखे फ्रेंस social media का हिंदी में मतलब होता है समाजिक माध्यम तो I hope यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो फिर आईए एक बार और repeat कर देते हैं तो फ्रेंस देखे chat चैट का हिंदी होता है संगड़क फिर next है soft bear soft bear का हिंदी में आक्चुल मतलब होता है क्रमा नुदेश री नेक्श्ड वर्ड यह सैं इंटरनेट का हिंदी में रियल मतलब होता है भुजालłem से नेक्स्ट है technology का हिंदी में एक्चुल मतलब होता है प्रदोग की फिर नेक्स्ट वर्स है लेप्टॉप तो फ्रंस देखे लेप्टॉप का हिंदे में एक्चुल मतलब होता है छोटा गड़क है फिर नेक्स्ट है टीबी या टेली बीजन तो टीबी या टेली बीजन का हिंदे में एक्चुल मतलब होता चल दूर भास, फिर नेक्स्ट है सोसल मीडिया, तो देखें फ्रेंस सोसल मीडिया का हिंदी में एक्चुल मतलब होता समाजिक माध्या, तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी जादा helpful रहा होगा तो फ्रेंस उम्मीद करते हैं कि चैनल को एक बाद सब्सक्राइब कर लिजेगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिजेगा हम और हम आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो हमेशा लाते रहेंगे, फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए जाइन जाय भारत